अलाक निरंजन कौन बाबाजी मैं अपनी बहन चंद्रावण के हाँ पे भिक्सा लेने के लिए आया हूँ क्या मेरी बहन आ सकते हैं मुझे भिक्सा देने के लिए आपकी बहन हमारी राणी ऐसा होई नहीं सकता बाबाजी तेरे जैसे फपकड अर्मोडे इस राणी के दर्वाजे पे रोज आवे हैं क्या मैं जान सकता हूँ कि आप कौन है मैं उसकी पांदी हूँ और आपके वेश भुसा से किस्ते ते भी कौनी लागा के चंद्रावण हमारी राणी आपकी बहन हो सकती है लेकिन मुझे आप से भीक्सा नहीं लेनी मुझे अपनी बहन के हाथ से भीक्सा लेनी आप मेरी बाब सुनिये कहिएगा बाबाजी मेरी बहना क्यों ना आई भीक्स मन देने को मेरी बहना क्यों ना आई भीक्स मन देने को मेरी बहना क्यों ना आई भीक्स मन देने को मेरी बहना क्यों ना आई भीक्स मन देने को हाथों में ठाल बाबा नाराणी तई दिखाई वो है मेरी मा जाई मने उसकी तेर लगाई भीक्स मन देने को मेरी बहना क्यों ना आई भीक्स मन देने को मुझे अपनी बहन के हाथ से भीक्स लेनी है बांधी कावजी आप धूठ बोल रहे हो के आप हमारी राणी चंद्रावण के भाई हो भूलगी तु बांधी मुझे सुनिए गा मोटे तूत चाले काटे पिख लेने ते भीनाटे क्या देता नहीं सुनाई गोपी चंद उसका भाई न्यूराणी मने बुलाई धीक मने देने को मेरी बहना क्यों ना आई धीक मन देने को मेरी बेहना क्यों ना आई धीख मन देने को हाल मैं उड़ा द्यू तेरी हाँ चेल मैं करा द्यू तेरी बान भीत ने मस पीछाई इजद मेरी घटाई मरियादा सब विसराई भीख मन देने को मेरी बेहना क्यों ना आई धीख मन देने को मेरी बेहना क्यों ना आई धीख मन देने को बाबा जी हमारी राणी अगर उसका भाई होता तो राजा होता राजगुमार होता इस बाबा ते वेश में खोड़ी होता बांधी तु अपनी कुछ मुझे बक्ता मीजी पर उतर रही है तु तु भूल गई मैंने उसके साथ में तुझे आँ पे रहे जाता अपनी मेहन के साथ में उन नीनों को याद कर सुड़िये ना मेरी बाद राणी का भाई राजा पिखारी तु होश में आजा भरे राम बैसले की चाही ये दर्द भरी कविताई राहुल ने खोल सुनाई भीख अब लेने को मेरी बहना क्यों ना आई भीख मन देने को मैं बांदी भीख्षाल आई भीखतने देने को मेरी बहना क्यों ना आई भीख मन देने को